दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, बिहार बोर्ड इंटर परीक्षा 2023 के लिए स्पॉट नामांकन की डेट 27 दिसंबर तक बढ़ी। जी हां, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति पटना ने इंटरमीडिएट 2021-23 सत्र में नामांकन से वंचित रह गए छात्रों के लिए एक और मौका दिया है। बिहार बोर्ड ने अब इंटर स्पोर्ट नामांकन की डेट 18 से 27 दिसंबर 2021 तक बढ़ा दी।
है।
जानकारी के लिए बता दें कि स्पॉट नामांकन 17 से 22 अक्टूबर तक हुआ था, लेकिन अभी भी कई स्कूल और कॉलेजों में विषयवार सीटें रिक्त है। बोर्ड ने सभी स्कूल और कॉलेज को नामांकन के लिए रिक्त सीटों की जानकारी प्रदर्शित करने को कहा है। इसके साथ ही जो छात्र नामांकन लेंगे उनकी सूचना 28 दिसंबर तक अपडेट करने का निर्देश भी दिया है। अगली बड़ी खबर, नालंदा में 22 दिसंबर को जॉब कैंप, श्रम भवन में लगेगा जॉब कैंप, मैक्सिमम सैलरी पंद्रह हजार रुपये। जी हां, नालंदा में श्रम संसाधन विभाग और जिला नियोजनालय द्वारा 22 दिसंबर एक दिवसीय जॉब कैंप का आयोजन किया जा रहा है।
तक।
यह कैंप बिहार शरीफ प्रखंड कार्यालय के संयुक्त श्रम भवन में लगेगा। विभाग ने इच्छुक अभ्यर्थियों से इस कैंप में आने की अपील की है। जॉब कैंप का आयोजन नव भारत फर्टिलाइजर लिमिटेड पटना के द्वारा किया जा रहा है। इस जॉब कैंप में केवल एनसीएस पोर्टल जिला नियोजनालय नालंदा पर निबंधित अभ्यर्थी भाग ले सकते हैं। नियोजन निजी क्षेत्र के लिए किया जा रहा है। अगली बड़ी खबर, बिहार में शुरू हुआ शीतलहर का प्रकोप, पटना से पूर्णिया तक सर्दी ने कपकपाया, जाने अब आगे क्या होगा। जी हाँ, सनसनाती पछुआ हवा से सर्दी का सितम बिहार पर टूटा है। पूरे राज्य को एक ही दिन सर्दी ने कपकपा दिया है। चाहे पटना हो या पूर्णिया, सब जगह शीतलहर का प्रकोप शुरू हो गया है। आपको बता दें कि पटना में रविवार को न्यूनतम तापमान में जोरदार गिरावट आई है और तापमान 6 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच गया है। न सिर्फ सुबह का तापमान बल्कि रात के तापमान में भी जोरदार कमी आई है। मौसम विभाग के अनुसार पछुआ हवा के कारण यह स्थिति बनी है। आने वाले दिनों में तापमान और ज्यादा कम हो सकता है। न्यूनतम तापमान में 2 डिग्री सेल्सियस तक कमी आ सकती है। हालांकि ऐसा कब से होगा इसका कोई निर्धारित समय नहीं है, लेकिन हवा के बहाव को देखते हुए ऐसी संभावना बनी रही है। विभाग का कहना है कि 7 डिग्री से कम तापमान का मतलब शीतलहर चलना होता है। ऐसे में पटना सहित अन्य जिलों में अब शीतलहर का प्रकोप शुरू हो गया है। आपको बता दें कि पटना की तरह ही गया का तापमान 5.3 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया।
अगली बड़ी खबर, बिहार बोर्ड इंटरमीडिएट प्रैक्टिकल परीक्षा के एडमिट कार्ड जारी। जी हाँ, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने इंटरमीडिएट वार्षिक परीक्षा 2022 में शामिल होने वाले विद्यार्थियों के दिनांक 10 एक 2022 से 20 एक 2022 तक होने वाली प्रायोगिक परीक्षा के लिए एडमिट कार्ड जारी कर दिए हैं। बीएसबी बारहवीं परीक्षा में भाग लेने वाले परीक्षार्थी अपने एडमिट कार्ड समिति की website inter twenty two dot Bihar board online dot com पर 10 जनवरी 2022 तक अपलोड रहेंगे। प्रायोगिक विषयों की परीक्षा में शामिल अभ्यर्थियों को विद्यालय के प्रधान डाउनलोड करके और अपने हस्ताक्षर व मोहर के साथ छात्रों को उपलब्ध कराएंगे। ये एडमिट कार्ड केवल प्रायोगिक परीक्षा के लिए मान्य होंगे। अगली बड़ी खबर, कोरोना की तीसरी लहर की आशंका को लेकर बिहार सरकार अलर्ट, अब इस कमेटी को मिला बड़ा काम। जी हाँ, कोरोना वायरस संक्रमण को लेकर एक बार फिर से चिंता बढ़ती जा रही है। इसी के साथ कोरोना संक्रमण की स्थिति तथा तीसरी लहर के खतरे को ध्यान में रख रोकथाम व इलाज के लिए स्वास्थ्य विभाग ने राज्य स्तरीय कमेटी बनाई है। कमेटी का गठन पटना हाईकोर्ट द्वारा 17 दिसंबर को दिए गए निर्देश के बाद किया गया है। स्वास्थ्य विभाग ने शनिवार की देर रात इस संबंध में आदेश जारी कर दिए थे। राज्य में पिछले 24 घंटे के दौरान 6 जिलों में 6 नए कोरोना संक्रमित मिले हैं। कमेटी की अध्यक्षता राज्य स्वास्थ्य समिति के कार्यपालक निदेशक संजय कुमार सिंह करेंगे। कमेटी में 8 सदस्य हैं। कमेटी का काम कोरोना से जुड़े गतिविधियों की मॉनिटरिंग और इलाज की व्यवस्था को बेहतर बनाना होगा। वहीं अगली बड़ी खबर, देश में ओमिक्रॉन ने पकड़ ली है रफ्तार, एक दिन में 23 मामले, जनवरी तक आ जाएगी तीसरी लहर। जी हाँ, देश में कोरोना के नए वेरिएंट से बचाव के लिए स्वास्थ्य विभाग पूरी तरह से अलर्ट मोड पर है। पिछले तीन दिनों में देश में ओमिक्रॉन संक्रमण की रफ्तार बढ़ रही है। आपको बता दें कि शनिवार को देश में ओमिक्रॉन वेरिएंट तेईस नए केस सामने आए हैं। वहीं इससे पहले शुक्रवार को 26 नए केस सामने आए थे। इस तरह देश में अब तक ओमिक्रॉन के 148 केस दर्ज हो चुके हैं। देश के 12 राज्यों में ओमिक्रॉन संक्रमण का पता चल पाया है। एक्सपर्ट के मुताबिक ये देश में चिंता का कारण है। हालांकि एक्सपर्ट ने कोरोना से बचाव के तरीकों को अपनाने की बात भी कही है। देश में लगातार ओमिक्रॉन के बढ़ते मामले को देखते हुए यह माना जा रहा है कि जनवरी में तीसरी लहर आ सकती है। अगली बड़ी खबर, क्रिसमस और नव वर्ष पर बंद रहेगा गंगा में निजी नावों का परिचालन, निर्देश जारी। जी हाँ, क्रिसमस और नव वर्ष के अवसर पर गंगा में निजी नावों के परिचालन पर प्रतिबंध लगाया गया है। पटना सदर के अनुमंडल पदाधिकारी नवीन कुमार ने इसको लेकर आदेश जारी किया है। उन्होंने धारा 144 का प्रयोग करते हुए गंगा नदी में 24 दिसंबर और 25 दिसंबर को क्रिसमस के अवसर पर एवं 31 दिसंबर और 1 जनवरी 2022 को नव वर्ष के अवसर पर किसी भी तरह के निजी नावों के परिचालन को बंद रखने का आदेश दिया है।
अगली बड़ी खबर, पटना सहित आठ जिलों के 103 नए बालू घाटों पर शुरू हुआ खनन, बालू के दामों में गिरावट। जी हाँ, राज्य के आठ जिलों के नए 103 बालू घाटों में खनन शुरू हो गया है। इसमें पटना, औरंगाबाद, रोहतास, गया, भोजपुर, सारण, जमुई और लखीसराय जिले शामिल हैं।
है।
इन जिलों में बालू खनन शुरू होने के साथ ही उचित दर में पर्याप्त मात्रा में बालू उपलब्ध होने से निर्माण कार्यों में तेजी आएगी। 150 बालू घाटों की ई नीलामी प्रक्रिया 4 दिसंबर को पूरी हो गई थी।
थी।
इनको पहले ही पर्यावरणीय स्वीकृति प्राप्त है। केवल इन्हें बिहार राज्य प्रदूषण नियंत्रण पार्षद से कांस्टेंट टू ऑपरेट प्रमाण पत्र की आवश्यकता थी। यह फिलहाल 103 घाटों के ठेकेदारों को मिल चुका है। अन्य बालू घाटों के लिए भी सीटीओ प्रमाण पत्र अगले साल मिलने की संभावना है। इसके बाद वहां से भी खनन शुरू हो जाएगा। अब बालू के दामों में गिरावट होने की उम्मीद है। अगली बड़ी खबर, पीएम आवास योजना के तहत 31 दिसंबर तक बनाने होंगे बचे हुए चार लाख सड़सठ हजार मकान, विभाग ने मांगी है रिपोर्ट। जी हाँ, प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के अंतर्गत स्वीकृत शत प्रतिशत आवासों को पूरा करने के लक्ष्य की अवधि 31 दिसंबर तक बढ़ाई गई है।
वोट।
ग्रामीण विकास विभाग ने जिलों को निर्देश दिया है कि इस अवधि तक सभी आवास को पूरा कर विभाग को रिपोर्ट भेजे। इस योजना के तहत 15 दिसंबर तक कुल छब्बीस दशमलव चौरानवे लाख आवास स्वीकृत किए गए थे, जिनमें बाईस दशमलव सत्ताईस लाख पूरे हो गए हैं।
हैं।
वहीं शेष आवास निर्माणाधीन है। इस तरह 16 दिनों में चार लाख सड़सठ हजार आवास बनाने की चुनौती होगी।
गी।
विभाग की ओर से अक्टूबर नवंबर के लिए मिशन शत प्रतिशत की शुरुआत की गई थी। इस अवधि में एक लाख पाँच हजार नए आवास पूर्ण किए गए। अब भी चार लाख से अधिक आवास पूरा किए जाने शेष है। जिलों से विभाग को बताया गया कि अक्टूबर नवंबर में पंचायत चुनाव के कारण आवास निर्माण कार्य में अपेक्षित तेजी नहीं आ सकी। इसे देखते हुए विभाग ने इस मिशन को पूरा करने के लिए 31 दिसंबर तक का समय जिलों को दिया है। अब उप विकास आयुक्तों और प्रखंड विकास पदाधिकारियों को निर्देश कि निरंतर मॉनिटरिंग करें और कार्य को पूरा कराएं। अगली बड़ी खबर, बिहार में अपने शहर की सफाई को लेकर दीजिए आइडिया और जीतिए 25 लाख रुपए इनाम। जी हाँ, कम खर्च पर बेहतरीन तरीके से कचरा प्रबंधन को प्रोत्साहित करने के लिए स्वच्छ भारत मिशन 2.0 के तहत सभी शहरी निकायों में स्वच्छ तकनीक चैलेंज शुरू किया गया है। इसमें कचरा प्रबंधन के क्षेत्र में काम करने वाले लोग, स्टार्टअप कंपनियों व शैक्षणिक संस्थानों को प्रोत्साहित किया जाएगा। इस चैलेंज के तहत उनसे तकनीक आधारित कचरा प्रबंधन पर आइडिया मांगे जा रहे हैं, जिनमें से बेहतरीन आइडिया को राष्ट्रीय स्तर पर भेजा जाएगा। चैलेंज में राष्ट्रीय स्तर पर अंतिम रूप से चयनित 10 बेहतर आइडिया को 25-25 लाख रुपए की सीड फंडिंग मिलेगा। इसके साथ ही फ्रेंच टैक्स से एक साल का इंक्यूबेटेशन सपोर्ट भी मिलेगा। वहीं राज्य स्तर पर चुनी जाने वाले पाँच एंट्री को भी स्वस्थ भारत मिशन के तहत सहायता प्रदान की जाएगी। पहले स्थान पर आने वालों को पाँच लाख, दूसरे स्थान को ढाई लाख, तीसरे स्थान को डेढ़ लाख, चौथे स्थान को एक लाख और पांचवे को पचहत्तर हजार रुपये दिए जाएंगे। नगर विकास एवं आवास विभाग ने राज्य के सभी शहरी निकायों से 30 दिसंबर तक एंट्री मांगी है। प्रत्येक शहरी निकायों में दो दो इनोवेटिव आइडिया को विभाग को भेजना है। सभी निकायों से मिले इनोवेटिव आइडिया में से सबसे बेहतरीन तीन आइडिया राज्य स्तर पर चयनित होगी, जिससे केंद्र को भेजा जाएगा। अगली बड़ी खबर, समान विचारधारा वाले पार्टी के साथ गठबंधन या विलय करेगी जाप, राहुल गांधी को पप्पू ने बेहतर बताया। जी हाँ, पटना के अदिति कम्युनिटी हॉल में जाप की राज्य कार्यकारिणी की बैठक हुई। बैठक में शामिल जाप के नेताओं और कार्यकर्ताओं को पप्पू यादव ने संबोधित किया। जाप सुप्रीमो पप्पू यादव ने इस मौके पर पार्टी के विलय को लेकर बड़ी बात कही। पप्पू यादव ने कहा कि जाप अपने समान विचारधारा वाले पार्टी के साथ गठबंधन या विलय करेगी। पार्टी के सभी नेता व कार्यकर्ता मिलजुल कर इसका फैसला लेंगे। हमारे लिए कार्यकर्ता और विचारधारा महत्वपूर्ण।
है।
2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव और 2025 में होने वाले विधानसभा चुनाव बिहार के दिशा और दशा तय करेगा। इस दौरान पप्पू यादव ने कांग्रेस पार्टी की तारीफ की और कहा कि राहुल गांधी में देश को संभालने की सारी क्षमता है।
है।
उन्होंने आगे कहा कि राहुल गांधी में सबको साथ लेकर देश को आगे बढ़ाने की क्षमता है। अगली बड़ी खबर, एसएससी कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल परीक्षा के लिए रजिस्ट्रेशन ssc.nic.in पर 23 दिसंबर से होंगे शुरू, अप्रैल में होगा एग्जाम। जी हाँ, कर्मचारी चयन आयोग कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल परीक्षा 2021 के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन 23 दिसंबर से आयोग की वेबसाइट ssc.nic.in पर शुरू होगा। एसएससी की ओर से जारी संभावित परीक्षा कैलेंडर 2021-22 के अनुसार सीजीएल परीक्षा टीयर वन का आयोजन अप्रैल में किया जाएगा। अगली बड़ी खबर, टेक्नीशियन के 641 पदों पर भर्ती, बड़े वैकेंसी से जुड़े डिटेल। जी हाँ, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान ने टेक्नीशियन के पदों पर भर्ती के लिए उम्मीदवारों से आवेदन आमंत्रित किए हैं। योग्य उम्मीदवार आईएआरआई के आधिकारिक वेबसाइट iari.rac.in के माध्यम से ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। विभाग की ओर से इन पदों के लिए आवेदन करने की अंतिम तिथि 10 जनवरी 2022 तक है। इस भर्ती प्रक्रिया के जरिए कुल 641 पदों को भरा जाएगा। खास बात यह है कि इसमें न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता दसवीं पास रखी गई है।
शीतलहर का प्रभाव, स्कूल हो सकते हैं बंद। बिहार में न्यूनतम तापमान सात डिग्री सेल्सियस हुआ तो स्कूल होंगे बंद। अभी न्यूनतम तापमान 11 डिग्री सेल्सियस।
जी हाँ,
बिहार में शीतलहर को देखते हुए स्कूलों को बंद करने का आदेश जारी हो सकता है। क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप की बैठक भी माना गया है कि कोरोना की पैनिक स्थिति बिहार में नहीं है, पर अब यह तय हुआ है कि न्यूनतम तापमान सात डिग्री सेल्सियस या इससे नीचे हुआ तो स्कूलों में सुबह की कक्षाएं बंद कर दी जाएगी। अभी बिहार में न्यूनतम तापमान 11 डिग्री सेल्सियस।
है।
राज्य में शीतलहर बढ़ने की आशंका है, यह बढ़ा तो स्कूल बंद होंगे। बिहार शिक्षा परियोजना के निदेशक श्रीकांत शास्त्री ने इस आशय का आदेश सभी डीओ को जारी कर दिया है। शिक्षा विभाग ने जिलों को शीतलहर में उचित कदम समय रहते उठाने का निर्देश दिया है। राज्य में दिसंबर के अंतिम सप्ताह से जनवरी के तीसरे सप्ताह तक शीतलहर की स्थिति रहती है, इसीलिए इस पर विभाग की नजर है। इसी को देखते हुए निर्देश जारी किए गए हैं।
खबर, बिहार में जिला परिषद अध्यक्ष, प्रमुख, उप सरपंच, उप मुखिया व अन्य पदों के चुनाव की तिथि जारी। जी हाँ, बिहार में त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव संपन्न होने के बाद अब उप मुखिया, जिला परिषद अध्यक्ष और उप सरपंच समेत अन्य पदों के निर्वाचन की तिथि भी सामने आ गई है।
है।
बिहार में पंचायत चुनाव के संपन्न होने के बाद अब राज्य निर्वाचन आयोग ने शपथ ग्रहण और उप मुखिया, उप सरपंच, प्रमुख, उप प्रमुख के साथ साथ अध्यक्ष, उपाध्यक्ष के निर्वाचन का कार्यक्रम जारी कर दिया है। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार उप मुखिया और उप सरपंच के लिए 24 दिसंबर से लेकर 31 दिसंबर तक निर्वाचन का नोटिफिकेशन जारी किया गया है। वहीं पंचायत समिति प्रमुख और उप प्रमुख 27 दिसंबर से 3 जनवरी तक चुने जाएंगे। जिला परिषद अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के लिए 27 दिसंबर से 3 जनवरी तक चुनाव कराने का निर्देश दिया गया है।
है।
आज के लिए आपका सवाल बताएं कि बिहार में ठंड को देखते हुए स्कूलों को बंद करना चाहिए या नहीं, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।